मैंने ऐसा नोटिस किया कि मुझे पन खासकर ये चीज़ें भी देखी है कि किसी का पेट बड़ा निकलता है, किसी का हर जैसा। हे गाइस, अगर अपनी pregnancy के अंदर आप सेम चीज़ें सोच रही है कि पेट के अंदर इतने सारे बदलाव कैसे होते हैं, क्योंकि तस्वीर को देखा देखकर आप समझ सकती हैं कि इतनी सारी बदलाव, किसी का राउंड बेली होना, किसी का अंडकार होना, किसी का नीचे की तरफ झुका हुआ, किसी का जो baby front to front carry हो रहा है, इतनी सारी जो भी बदलाव है, चेंजेज है अलग-अलग महिलाओं के साथ, ये किसका संकेत होते हैं। साथ में मैं अपना और कुछ सब्सक्राइबर के एक्सपीरियंस को बताऊंगी, ओल्ड वाइफ्स की बातें भी बताई जाएगी, जिससे आपका जो अंदाज़ा है वो परफेक्ट सही लगेगा। तो कंफर्म जानकारी के लिए लास्ट तक वॉच कीजिएगा। हे गाइस, मैं हूं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं प्राइम मॉम चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए। यहाँ हम बात करते हैं, सबसे बड़ी चीज़ आप ये जान लीजिए कि पेट आपका जैसा दिखता है या जिधर भी भारीपन हो, सब कुछ बेबी पोजीशन के कारण होती है। और ये बेबी पोजीशन किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है? ये आपके बच्चे के ऊपर डिपेंड करता है कि वो अपने माँ के पेट के अंदर किधर रहना चाहता है। क्या बच्चा पेट के लेफ्ट साइड रहना चाहता है या राइट साइड, या पेट के अपर वाले पोजीशन में या नाभि के नीचे में। ये टोटली बेबी ही डिसाइड करते हैं, या नाभि के जस्ट पास। जिन महिलाओं का पेट बिल्कुल गोल गोल सा राउंड नजर आता है, उनके जो बच्चे होते हैं बहुत चांसेस होती है कि वो नाभि के पास होते हैं। और उन महिलाओं की जो नाभि बटन होती है वो बहुत जल्द बाहर आती है, क्योंकि बच्चे नाभि के पास बहुत ज़्यादा अपने पैरों से या बॉडी पार्ट से प्रेशर लगाते हैं, जिस कारण से नाभि बटन जो है वो बाहर आ जाती है। आपने ये चीज़ें भी कुछ महिलाओं में देखी होगी, सब में नहीं आती है लेकिन मोस्टली महिलाओं में मैंने ये चीज़ें देखा, नाभि बटन का बाहर आना। मेरा जो है सिक्स मंथ में नाभि बटन बाहर आई थी। अब बात करते हैं पेट जो है वो अंडाकार कब दिखता है? वो तभी दिखता है जब बच्चे की पोजीशन नाभि के नीचे में होती है। कुछ जो मदर्स होती हैं उनका पेट बिल्कुल आ, कह सकते हैं फ्रंट टू फ्रंट कैरी होता है, पेट का पूरा वजन बीचों बीच में रहता है। ये भी वही चीज़ें हैं कि बच्चे सेंटर में लाई करते हैं। तो ये जितने भी पॉइंट्स होते हैं इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो महिलाएं ऐसा देखती हैं या ऐसा भारीपन महसूस करती हैं पेट के लेफ्ट साइड या पेट के राइट साइड में, उसका भी मतलब यही है कि बच्चे की पोजीशन सेम जगह पे है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बच्चा कहीं भी रहे वो पूरी तरीके से स्वस्थ होता है। माँ का जो पेट है वो बच्चों के लिए एक घर के जैसा होता है। I think guys मैंने सारे पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पे बातें कर ली। कुछ पूछना है, मन में डाउट है तो डेफिनेटली मुझे नीचे आप कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching guys, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।